नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त ईश कुमार एक बार फिर से हाजिर हूँ। दोस्तों आज मैं आपके सामने एक और कंपैरिजन वीडियो लेकर आया हूँ जिसको हमें सजेस्ट किया है ब्लू वर्ड ने। तो इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं adani wilmar, Patanjali Foods और ajanta soya को। Adani Wilmar साल उन्नीस सौ निन्यानवे में अदानी और विल्मर के जॉइंट वेंचर से बनी हुई कंपनी है और ये company edible oil, industry essentials और फूड एंड एफएमसीजी प्रोडक्ट्स बनाती है। दोस्तों इन तीनों कंपनियों में एक चीज़ कॉमन है कि तीनों ही कंपनियां एडिबल ऑयल बनाती हैं। तो एडिबल ऑयल्स वे तेल होते हैं जो कि हम खाने में इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद पतंजलि फूड, जिसका नाम पहले रुचि सोया होता था, तो ये कंपनी भी एडिबल ऑयल और personal and home care products बनाती है। इसके बाद ajanta soya भी कुकिंग ऑयल और वनस्पति घी बनाती है। इसके बाद अब हम इन तीनों ही कंपनियों के रिवेन्यू सोर्स का पता लगाते हैं। तो Adani Wilmar को एडिबल ऑयल से 83.8%, फूड एंड एफएमसीजी प्रोडक्ट से इन्हें 4.8% और वहीं इंडस्ट्री इसेंशनल से इन्हें 11.4% का रिवेन्यू मिलता है। इसके बाद Patanjali Foods को ऑयल एंड वनस्पति से 88%, सीड एक्सट्रैक्शन से 3.7, फूड प्रोडक्ट से 8.2 और मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि ये कंपनी विंड पावर के कारोबार में भी है, जहां से इन्हें 0.2% का रेवेन्यू मिलता है। इसके बाद ajanta soya को वनस्पति एंड कुकिंग ऑयल से 98% और वहीं इन्हें बेकरी एप्लीकेशन से 2% का रेवेन्यू मिलता है। इसके बाद इन तीनों ही कंपनियों को हम डिफरेंट पैरामीटर पे कंपेयर करेंगे, जिसकी शुरुआत हम करते हैं सबसे पहले इनकी मार्केट कैप से। तो Adani Wilmar की मार्केट कैप है सतानवे हज़ार पाँच सौ निन्यानवे करोड़ की है। पतंजलि फूड इस समय पचास हज़ार सात सौ अट्ठाईस करोड़ की है और इस लिस्ट की सबसे छोटी कंपनी ajanta soya जो केवल तीन सौ इकसठ करोड़ रुपए की है। पिछले बारह महीने की सेल्स की बात करें तो Adani Wilmar की सेल्स रही है पचपन हज़ार तिहत्तर करोड़ और वहीं पे Patanjali Foods की सेल्स रही है छब्बीस हज़ार एक सौ पचास करोड़। ajanta soya की सेल्स रही है तेरह सौ सत्तर करोड़ की। इसके बाद आप देखते हैं प्राइस टू अर्निंग रेशियो, यानी कि एक रुपया कमाने के लिए आप इन कंपनियों को एडवांस में कितने पैसे दोगे। तो Adani Wilmar का पी रेशियो है एक सौ बीस पॉइंट आठ, पतंजलि का है अट्ठावन और वही ajanta soya का है आठ पॉइंट एक दो का। तो नंबर देते हैं Adani Wilmar को एक, पतंजलि को दो और ajanta soya को मिलते हैं पूरे तीन नंबर। इसके बाद हम देखते हैं प्राइस टू बुक वैल्यू, यानी कि इन कंपनियों के शेयर का भाव अपनी बुक वैल्यू के मुकाबले कहाँ पर चल रहा है। तो price to book value Adani Wilmar का है अभी 12.93, पतंजलि का है 5.38 और वहीं ajanta soya का है 2.69। तो नंबर देंगे फिर से Adani Wilmar को एक, पतंजलि को दो और ajanta soya को मिलते हैं तीन पॉइंट। इसके बाद देखते हैं प्राइस टू सेल्स रेशियो, यानी कि इन कंपनियों का शेयर का भाव अपनी सेल्स के मुकाबले कहां पर चल रहा है। तो Adani Wilmar का प्राइस टू सेल्स रेशियो है 1.28 टाइम्स, पतंजलि का है 1.17 और ajanta soya का इससे भी कम है 0.23। तो नंबर देते हैं Adani Wilmar को एक, पतंजलि को दो और वहीं अजंता को मिलते हैं तीन पॉइंट। इसके बाद हम देखते हैं ईवी बाय इबिटा। तो अगर हम एंटरप्राइज वैल्यू को डिवाइड कर देंगे अर्निंग से, जो कि वो before interest, tax, depreciation and amortisation से, तो हमारे पास यहाँ पे एक रेशो निकल के आता है और ये रेशो जितना कम होता है उतना अच्छा माना जाता है। तो Adani Wilmar में ईवी बाई ईबिटा है पचास पॉइंट तीन, काफ़ी महंगा है। पतंजलि का है ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव और ajanta soya का है फाइव पॉइंट एट नाइन टाइम्स। तो हम यहाँ पे नंबर देते हैं विल्मर को एक, पतंजलि को दो और अजंता को मिलते हैं तीन पॉइंट। इसके बाद हम देखते हैं करंट रेशियो, यानी कि अगर इन कंपनियों को एक साल के अंदर लोन चुकाना है तो क्या दे पाएंगी। ये रेशो एक से और तीन के बीच में होना चाहिए। तो Adani Wilmar में वन पॉइंट टू एट, पतंजलि के अंदर है टू पॉइंट एट टू और ajanta soya के अंदर है वन पॉइंट फाइव एट। नंबर देते हैं अदानी को एक, पतंजलि को दो, तो ajanta soya को मिलता है अब यहाँ पे दो पॉइंट। इसके बाद देखते हैं क्विक रेशियो, यानी कि एक से दो महीने के अंदर अगर लोन देना हो तो क्या दे पाएंगी। तो ये रेशो एक से ऊपर ही होना चाहिए। अगर ये रेशो एक से नीचे होगा तो हम कोई भी नंबर नहीं देंगे। तो Adani Wilmar में पॉइंट सिक्स सेवन, Patanjali Foods का है वन पॉइंट फाइव थ्री और वही ajanta soya का है पॉइंट सिक्स। तो नंबर केवल हम यहाँ पे Patanjali Foods को ही देंगे, उसे मिलते हैं पूरे तीन नंबर, बाकी को कोई नंबर नहीं दिया है। इसके बाद हम देखते हैं डेट टू इक्विटी रेशियो, यानी कि अगर इन कंपनी के पास खुद का एक रुपया है तो उस एक रुपये के मुकाबले इन कंपनी पे कितने पैसे का कर्ज है। ये रेशो एक से नीचे ही होना चाहिए और अगर ये जीरो होगा तो फिर सबसे बेहतरीन माना जाएगा। तो Adani Wilmar के अंदर है पॉइंट थ्री फोर, Patanjali Foods में पॉइंट सेवन टू और ajanta soya में ये जीरो है। तो नंबर देते हैं Adani Wilmar को दो, पतंजलि को एक और वहीं अजंता को मिलते हैं पूरे तीन नंबर। इसके बाद हम देखते हैं इंटरेस्ट कवरेज रेशियो। मान लीजिए कंपनियां कल को कोई लोन लेती हैं तो उस लोन का जो ब्याज होगा कौन सी कंपनी अच्छे ढंग से दे पाएगी। ये नंबर जितना ज़्यादा बड़ा होगा उतना अच्छा माना जाएगा। तो Adani Wilmar के अंदर है थ्री पॉइंट सिक्स वन, पतंजलि के अंदर है फोर पॉइंट फोर वन और ajanta soya का है फिफ्टी नाइन पॉइंट फाइव सिक्स, सबसे बेहतर। तो नंबर मिलते हैं अदानी को एक, पतंजलि को दो और अजंता को मिलते हैं तीन पॉइंट। इसके बाद हम देखते हैं कैश कन्वर्जन साइकिल, यानी कि कंपनी ने जब अपना प्रोडक्ट बनाया है, अब उसको मार्केट में उसने बेच भी दिया है, तो वापस कंपनी का जो पैसा लगा हुआ था अपने प्रोडक्ट बनाने पे, अब वापस वो कंपनी के पास पैसा कितने दिन में वापस आता है। जितने कम दिन लगेंगे उतना अच्छा होगा। तो ये सभी नंबर्स दिन के अंदर हैं। तो Adani Wilmar को लगते हैं केवल पाँच दिन, पतंजलि को लगते हैं छियालीस पॉइंट नौ दिन और वहीं ajanta soya को सात पॉइंट पाँच दिन लगते हैं। तो नंबर देते हैं Adani Wilmar को तीन, पतंजलि को एक और अजंता को मिलते हैं दो पॉइंट। इसके बाद हम देखते हैं इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो, यानी कि कंपनी का माल कितना फटाफट, कितना जल्दी जल्दी बिकता है। तो ये रेशियो देखिए जितना ज़्यादा बड़ा होगा उतना ही अच्छा माना जाएगा। तो अदानी के केस में सेवन पॉइंट सिक्स टू, पतंजलि में है 7.8 और वही ajanta soya के अंदर है 14.3। तो नंबर देते हैं अदानी को एक, पतंजलि को दो और अजंता को मिलते हैं तीन नंबर। इसके बाद हम देखते हैं रिटर्न ऑन इक्विटी, यानी कि कंपनी के अंदर जिन शेयर होल्डर ने पैसा लगाया था अब कंपनी बदले में उन्हें पैसा वापस कितना दे रही है, और ये सभी परसेंटेज में होंगे। तो adani wilmar का रिटर्न ऑन इक्विटी है 15.5%, पतंजलि का है 15.8%, ajanta soya का सबसे बेहतरीन 37.6%। नंबर देते हैं अदानी को एक, पतंजलि दो और अजंता को मिलते हैं पूरे तीन नंबर। इसके बाद हम देखते हैं रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, यानी कि इन कंपनियों ने कोई फैक्ट्री लगाई, कोई मशीन लगाई, वहां से इन्होंने कितना रिटर्न जनरेट किया है। तो ये भी देखिए परसेंटेज में है और जितना बड़ा नंबर उतना अच्छा। तो adani wilmar का है ट्वेंटी परसेंट, पतंजलि का आर ओ सी है सोलह पॉइंट आठ परसेंट और ajanta soya का सबसे बेहतरीन thirty nine point two six. Number देते हैं adani wilmar को दो, पतंजलि को एक और अजंता को मिलते हैं तीन नंबर। इसके बाद हम देखते हैं operating profit margin, Adani Wilmar का है थ्री पॉइंट वन परसेंट, पतंजलि का है फाइव पॉइंट नाइन परसेंट और ajanta soya का है थ्री पॉइंट सिक्स टू। अदानी को मिलते हैं एक पॉइंट, पतंजलि को मिलते हैं तीन और अजंता को मिलते हैं दो नंबर। इसके बाद हम देखते हैं कि इन कंपनी के ऊपर कितना कर्ज है, कितना इनके पास रिजर्व है और कितना इनके पास फ्री कैश फ्लो है, जो कि एवरेज होगी पिछले तीन साल की। तो adani wilmar के ऊपर अभी कुछ छब्बीस सौ छब्बीस करोड़ रुपए का कर्ज है, वहीं पतंजलि के ऊपर तीन हजार अड़सठ करोड़ और ajanta soya के ऊपर अभी कोई कर्ज नहीं है। रिजर्व adani wilmar के पास है सात हजार दो सौ अड़तालीस करोड़, पतंजलि के पास है चार हजार आठ सौ बाईस करोड़ और वही ajanta soya के पास है एक सौ सात करोड़ रुपए। Free cash flow Adani Wilmar के पास है वन जीरो सेवन सेवन करोड़, पतंजलि के पास है आठ सौ इकतीस और वहीं ajanta soya के पास है चौवन पॉइंट छः करोड़ रुपए। इसके बाद हम देखते हैं कि इन कंपनियों के अंदर प्रमोटर की होल्डिंग कितनी है, एफ I D S का स्टेक कितना है और कितनी म्यूचुअल फंड स्कीम्स ने इन तीनों ही कंपनियों को अपने पोर्टफोलियो में शामिल किया है। ये सभी नंबर परसेंटेज में होंगे। तो प्रमोटर की होल्डिंग adani wilmar के अंदर है 87.94%, पतंजलि के अंदर 80.82% और वहीं ajanta soya के अंदर 46.85%। एफ I D H का स्टेक अदानी के अंदर 1.55, पतंजलि के अंदर 4.63 और वहीं अजंता के अंदर अभी अवेलेबल नहीं है। म्यूचुअल फंड की होल्डिंग adani wilmar के अंदर अभी अवेलेबल नहीं है। वहीं पतंजलि को अभी तक छह म्यूचुअल फंड स्कीम्स ने शामिल किया है और ajanta soya का भी अवेलेबल नहीं है। इसके बाद हम देखते हैं कि कहीं इनके प्रमोटर ने अपने शेयर को गिरवी रखकर मार्केट से पैसा तो नहीं उठाया है। तो ये देखिए परसेंटेज में और ये सभी के अंदर जीरो जीरो है, तो हमने सभी को तीन तीन नंबर दिए हैं। इसके बाद हम चेक करते हैं कि अगर आपने इन तीनों ही कंपनियों में एक एक लाख रुपए लगाया होता जब से कंपनियां लिस्ट हुई हैं तो आपके कितने पैसे बनते। तो अदानी को अभी तक कुछ आठ महीने हुए हैं लिस्ट हुए को, तो यहाँ पर आपके एक लाख के बनते एक लाख सत्तानवे हज़ार रुपये। और पतंजलि फूड जो कि पहले रुचि सोया होता था तो उसको मैंने इंक्लूड नहीं किया है, तो पतंजलि को अभी यहाँ पे तीन महीने हुए हैं, तो यहाँ पर आपके बनते एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये। और वही ajanta soya को मैंने लास्ट एक साल और नौ महीने का डेटा लिया है, क्योंकि उससे पहले ये एक पेनी स्टॉक हुआ करता था और मैं नहीं मानता कि सभी के पास ये स्टॉक उस समय से देखा अभी तक होगा। तो मैंने कुछ एक साल नौ महीना पुराना ही डेटा लिया है, तो उस टाइम पीरियड में भी आपके एक लाख के तीन लाख रुपए बन जाते। इसके बाद हम चेक करते हैं हमारा फाइनल स्कोर। तो तीसरी रैंक वाले को मिले हैं टोटल 19 पॉइंट, नाम है Adani Wilmar. सेकंड रैंक वाले को मिले हैं उनतीस पॉइंट, नाम है patanjali foods. और दोस्तों टॉप पे 36 पॉइंट के साथ है ajanta soya. तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आज का कंपैरिजन आपको जरूर पसंद आया होगा। इसके अलावा अगर आपके पास कोई सुझाव है तो आप हमें बता सकते हो। अगर इन तीनों में से कोई आपके पास स्टॉक है तो वो भी आप मुझे बता सकते हो। तो दोस्तों अब मैं आपका दोस्त सतीश कुमार मिलता हूं आपसे फिर किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।